Dear Students, चलिए हम लोग चलते हैं क्लास 10 के लिए सब्जेक्ट साइन्स को पढ़ाना शुरू करते हैं जैसा कि आपको पता है हम लोग साइन्स सब्जेक्ट में एक बायोलोजी के चैप्टर को पढ़ रहे हैं जिसका नाम है जेव प्रक्रम यहे एक बायलोजी का चैप्टर है जेव प्रक्रम करते हैं तो जो पूरा एकसासाइज हम लोग पढ़ के खत्म करते हैं तो पीछे जो सत्म पता रहे है उसको देखते हैं अभ्यास अभ्यास का प्रस्ण ठीक है अभ्यास वाले का प्रस्ण उसका हम लोग उत्तर की भी बताने वाले हैं प्रश्ण उत्तर देखने वाले हैं अभ्यास का तो चलिए पहला कोश्चन लिखा जाए अभ्यास का पहला कोश्चन लिखेंगे मनुष्य में पहला कोश्यन बोल रहे हैं मनुष्य में ब्रीक एक तंत्र है एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है जो संबंधित है एक कोश्यन हुआ कम्प्लेट और इस कोश्यन में चार को आप्शन है ठीक है नमबर A, नमबर B, नमबर C, नमबर D तो पहला आप्शन लिखा जाए पोशन दूसरा आप्शन बी वाले में स्वसन तीसरा उत्सर्जन चौन्था परिवहन चौन्था में परिवहन ठीक है चलिए दोस्तों जो पहला कोश्यन बोल रहे है वो क्या बोल रहे है जर अच्छे से समझे है बोल रहे है कि मनूस्ये के में एक ब्रीक होते है ब्रीक का मतलब किडनी ठीक है ये ब्रीक ये जो ब्रीक होते है एक तंत्र का भाग है जो किसे से संबंदित है यानि कि ब्रीक जो है पहला आप्सन पोसन के लिए है कि स्वसन के लिए है कि उत्सर्जन के लिए है कि परिवहन के लिए है तो हम लोग जानते हैं ना कि ब्रीक जो है ये उत्सर्जन वाले में, आप फिकर बनाये होंगे, मानो के उत्सर्जन तंतर के लिए तो हम लोग सीखे न, कि उत्सर्जन में एक जोड़ा brick होते हैं, बायां brick, दायां brick उसी तरीके से यहांपे सवाल बोल रहा है, कि brick जो है, किसे से सम्बंधित है पोसन से, किस्वसन से, कि उत्सवर्जन से या परिवहन से तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे उत्सवर्जन करेक्ट आंसर यानि कि option number C को करेक्ट करेंगे, ठीक है, option number C सही हो जाएगा, चलिए, इसके बाद दूसरे question की तरफ आगे बढ़ता है दूसरे question लिखा जाए, पादप में, पादप में, जाइलम, जाइलम, उतरदाई है question complete हो गया, अब यह भी option वला है, तो A option, B option option, C option, D option लिखा जाए, तो पहला option है, जल का वहन जल का वहन, दूसरा में, B number option, भोजन का वहन, भोजन का वहन तीसरा नमबर option, एमीनो अमल का वहन, आमीनो अमल का वहन, और चौन्था अप्सन लिखा जाए, ओक्सीजन का वहन, दूसरा जाए, बोला गया question को अच्छे से समझे, पादप में, एक जाइलम होते हैं, जाइलम उतक होता है, ठीक है, हम आपको बताए भी थे, कि पादप में जब हम लोग पढ़ रहे थे, तो पादप में वहन किसके माद्धम से होता है, तो जाइलम और फ्लोयम उतक के वज़े से, जाइलम का काम क्या है दोस्तों, कि पेड़ पोधों में, जड़ों से, जाइलम उतक का, जबकि पादपों में एक और उतक होता है, जिसको बोला जाता है, फ्लोयम उतक, तो फ्लोयम उतक का काम क्या है, ये पेड़ पोधे जो अपने पतियों द्वारा सुर्ज की प्रकास की उपस्तिती में भोजन बनाते हैं, तो वह भोजन को भी पोधे क्या क पतियों के लिए ही भोजन जरूरी नहीं है, जबकि जड़ों को भी भोजन क्या वे सकता होती है, तो जो हम लोग देख पाते हैं कि पादपों में भोजन बनाया जाता है तो उस भोजन को भी सरीर में फैलाया जाता है तो वह भोजन को सरीर में फैलाने का काम कौन करता है वह काम करता है फ्लोयम उतक तो ये बात बिल्कुल याद रखिएगा कि phloem उतक जो है भोजन के लिए होता है जबकि जाइलम उतक किसके लिए होता है जल के लिए होता है तो इसमें स्वाल ये था कि पादपों में जो जाइलम उतरदाई है ये किसके लिए है तो answer करेंगे हम लोग जल के वहन के लिए यानि कि option number इसका हो जाएगा A number option दूसरा का कौन सा A ठीक है A में नहीं लिखे हैं जलका वहन तो A में हो जाएगा जलका वहन चलिए उसके बाद तीसरा number question लिखा जाए तीसरा number question तीसरा question लिखा जाए More स्वपोसी पोसन के लिए आवस्यक है यह question complete हो गया question क्या बोला स्वपोसी पोसन के लिए आवस्यक है अब क्या आवस्यक है भई तो पहला option लिखा जाए पहला option कार्बन डायोकसाइड तथा जल दूसरा option में कुलोरोफिल कुलोरोफिल तीसरा option सूर्ज का प्रकास सूर्य का प्रकास तीसरा option सूर्य का प्रकास हो गया चौथा option सभी जो देख लो भई बोला गया कि स्वपोसी पोसन तो स्वपोसी पोसन किसको कहते भई तो स्वपोसी पोशन उसको कहा जाता है जो अपना भूजन क्या करते हैं स्वैम बनाते हैं जिसमें कौन आता है पादप आते हैं पादप बोले तो पेड़ पोधे आते हैं जो अपना भूजन खुद बनाते हैं उनको स्वाप पूसी कहा जाता है ठीक है तो बोला गया कि स्वाप पूसी के लिए क्या-क्या आवस्यक है पहला option है carbon dioxide और जल बिल्कुल सही भाई हम लोग समझे हैं न कि कोई भी स्वाप उसी पोशन के लिए carbon dioxide जैसे कि पेड़ पोदों के लिए carbon dioxide जरूरी है और हम लोगों के लिए मानों के लिए oxygen जरूरी है तो हम लोग को पहला correct भी हो जाएगा पहला option भी कही न कहीं सही है न स्वाप उसी पोशन के लिए क्योंकि स्वाप उसी पोशन के लिए तो carbon dioxide जल भी जरूरी है दूसरा option है chlorophyll हाँ ये भी जरूरी है क्योंकि chlorophyll के कारण ही पेड़ पोदों की पत में बनता है दूसरा बोई प्राण में बनता है तो CS जो का इस्थित होते हैं तो क्लोरोफील जो होता है इसलिए अक्सर हम लोग बोल देता है कि प्लर पोदों जो होते है अपने पतियों के दुवारा भोजन मों बनाते हैं कि यह जो फेल इसलिए बोला जाता ल॑जता है कि और सी उप्सन में लिखे हैं सुर्य के परकास ठीक है तीसरा option क्या है सूरी का प्रकास यानिकि sun का light भी जरूरी है और चौथा option है सभी तो इसका मतलब यह हुआ कि इसका हम लोग का correct answer हो जाएगा D ठीक है क्योंकि स्वाप पूशन स्वाप पूशन के लिए सब चीज़ जरूरी है इसलिए answer हो जाएगा सभी ठीक है चलिए तो तीसरा नंबर तक के question हो गया अगला question देखते हैं हम लोग चौथा नंबर question question number 4 तीसरा का कौनस answer होगा D सभी चलिए question number 4 लिखा जाए पाइरुवेट के विखंडन में पाइरुवेट के विखंडन में कार्बन डायोकसाइड कार्बन डायोकसाइड कॉमा जल जल तथा उर्जा तथा उर्जा होता है होता है और यह किरिया होती है और यह किरिया होती है पहला option है कोशिका द्रब्या कोशिका द्रब्या दूसरा option है माइट्रो कॉंड्रिया दूसरा प्षन माइट्रो कॉंड्रिया तीसरा प्षन हरित लवक हरित लवक चौथा प्षन केंद्रख चौथा अप्शन केंद्रक ठीक है चलिए तो हम लोग बात कर लेते हैं कि पैरुएट का विखंडन दोस्तों कहा होता है तो हम लोग सिखे हुए है कि पैरुएट का जो विखंडन होता है वो होता है माइट्रो कॉंट्रिया में आपको बताये भी थे कि पैरुएट का विखंडन कहा होता है माइट्रो कॉंट्रिया में और कभ सिखे थे जब हम लोग पढ़े थे न कि एक गुलुकोज से उर्जा प्राप्त करने का तिन मेथ़ड है ठीक है एक होता है वायू के उपस्थिती एक अभाव में और एक अनुपस्थिती में ठीक है तो कुल मिलाकर वहाँ पर आप देखेंगे कि पैरुएट में का विखंडन होता है वो कहा होता है तो माइट्रो कॉंट्रिया में तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर इस बी याद रखिएगा कि पैरुएट का विखंडन जो होता है वो कहा होता है माइट्रो कॉंट्रिया इस तरीके से चौथा कोश्चन तक के हम लोग किए पांचवा कोश्चन लिखा जाए कोश्चन पांचवा कोश्चन लिखा जाए भूजन के पाचन में भूजन के पाचन में लार के क्या भूमिका है ठीक है चलिए अब हम लोग देखेंगे कि आखिर भूजन के जो पाचन होता है उसमें लार का काम क्या है हम लोग हलांके सिखे हुए है कि लार में एमिलेस एंजाइम पाया जाता है या लाइपेज नहीं एमिलेस एंजाइम ठीक है लार में होता है तो ये जो Amylase Enzyme होता है ये किसके लिए उप्योगी है और हाँ हम लोग सिखे भी है कि जब हम लोग भोजन को चबाते हैं तो चबाने के लिए तो मेरा दाथ काफी है जब भी भोजन करते हैं तो भोजन को छोटे-छोटे टुकडे करने के लिए क्या करता है जीव है, जीव से लार्स रावित होता है, और उस लार में एमिलेस एंजाइम पाया जाता है, उस लार से पूरा भोजन क्या होता है, गिल्ला हो जाता है, चिपक जाता है, ठीक है, बुरा चिकना हो जाता है भोजन, किसके वज़े से, लार के वज़े से, तो लार के वज़े स जो भोजन चिकना हो गया भोजन में मिलकर तो उसको नली से गुजरने में कोई दिक्कत नहीं हुआ क्योंकि आसानी से फिसल सकता है इसलिए लार का काम है भोजन को के साथ मिलकर भोजन को चिकना करना ठीक है तो चलिए जो कोशन लिखे हम लोग कि भोजन के पाचन में लार क क्या व्युमी का है इसका अंसर लिखा जाए लिखा जाए इसका अंसर हमारे सरीर में हमारे सरीर में ओसुष्ण गलत हो गया उल्टा लिखा गया ज़ mango सुधार लेज़ेगा आप जो पाचमा पांचमा कोश्चन है ना हम छटे कोश्चन बोल दिये ना छटा कोश्चन आपको बोल दिये तो चलिए इसको प्लेज काट लिजे और फिर पांचमा कोश्चन हम दुबारा से बोलते हैं पांचमा कोश्चन दूसरा है हमारे सरीर में ये कोश्चन बोल रहे हैं पांचमा कोश कैसे होता है और यह प्रक्रम हमारे सरीर में वसा का पाचन कैसे होता है और यह प्रक्रम कहां होता है यह हम लोगों को पाचन कैसे होता है और यह कहां होता है तो आपको जानती है कि कुल मिलाकर हम जो भोजन खाते हैं दोस्त वो सबसे भोजन सबसे पहले भोजन कहां जाता है अमासे से हीं है अमासे से के भीति से HCL हीड्रोल क्लोरिक अम्लस्त रावित होता है जो भोजन को पाचाने के लिए सहायक होता है हलाई की भोजन का पुन पाचन पूरी तरीक से जो पचता है वह अमासर से फिर कहां जाता है भोजन चुद्रांत्र में चुद्रांत्र मतलब छोटी आत्र में चुद्रांत्र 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 में च पुन्विराम, छुद्रांत्र में वसा बड़े-बड़े कन के रूप में होती है, पीत से स्रावित रस, जिसको पीत रस कहते हैं, उन्हें छोटी कनों में तोड़ देते हैं, पुन्विराम, वस्ता के पाचन के लिए, वस्ता के पाचन के लिए, लाइपेज एंजाइम, होता है, यह एंजाइम, लाइपेज एंजाइम होता है, यह एंजाइम, वस्ता को वस्ता अमल में बदल देता है, चलिए, सवाल क्या बूल रहता है, कि वस्ता का पून्विराम पाचन कहां होता है, और कैसे होता है, तो सबसे पहले हम लोग देखें, कि इसका जो पून्विराम पाचन होता है, वस्ता का वो छुद्रांत्र में होता है, चुदरांत्र में जैसे ही जाता है तो वसा का बड़ा-बड़ा कन होता है लेकिन उसको छोटे कन में ब्यक्त करने के लिए पितरस स्रावित होता है वह पितरस का काम क्या है वह पितरस का काम है कि जो पितरस का काम है कि उसको छोटे-छोटे कनों में बदल देना ठीक है जब वो छोटे-छोटे कनों में बदल दिया जाता है तब वसा का पूर्ण पाचन में आसानी होता है और उसके लिए एक एंजाइम का रेसील होता है जिसका नाम याद रखेगा लाइप पेज टिक है तो दोस्तों आज हम कोश्चन नंबर पांच तक के डिसक्स किये अगले क्लास थे पुर्ण नंबर टाइब कर o का सैंजाइम नंफै है और या होता है जाए वक्कशनी हो फिन्स पत्वे आजिए होता है या जंदो में दो हुशे मेले क्लास है झाली यारी होता है